नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सीगुम आप देख रहे हैं सीगुम टीवी आज की इस घमाकेदार वीडियो में हम जानेंगे दंगल टीवी पे आने वाले सीरियल सुभ सगुन सिरील में निभाने वाले एक्टर औन एक्टरस का रियल नेम एंड रियल एज को तो वीडियो के साथ लास्टक बढ़े रहे हैं तो चले बिना किसी तरी के वीडियो को सुरूख वही जो कि इस सिरील में अर्चना का किरदաर निभा रही हैं उनका रियल नेम वंदना बिठलानी है और इंका जनम 26 जनवरी 1989 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 43 साल है वहीं जो कि इस सिरिल में नव्या का किरदार नीभा रही है उनका रियल नेम काजोल सिरुरास्तो है और इंका जनम 16 सितंबर 1993 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 28 साल है गाइज अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब केजिए और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कीजिए साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स फैमली को भी वीडियो को सेर कीजिए तो चलिए अब बात करते हैं वहीं जो कि इस सीरियल में यूग का किरदार निभा रहे हैं उनका रियल नेम मोहित जोसी है और इनका जनम 990 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 22 साल है वहीं जो कि इस सेरेल में राधा का किरदार निभा रही है उनका real Наin इसमीता डॉंगरी है और इनका जनम एक जन्वरी 1970 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 52 साल है वहीं जो कि इस सीरिल में ब्रेजेस का किरदार निभा रहे हैं उनका रियल लेम चेतन हंसराज है और इनका जनम 15 जून 1922 में हुआ था तो अभीन क्यूम पचास साल है वहीं जो कि इस स्रील में कनिका का किरदार निभा रही है उनका रियल नेम पापिया सेन गुपता है और इनका जनम 1978 में हुआ था तो अभी इनक्यूम 44 साल है गाइस मेरे चैनल पे अभी गीप अभी चालू है तो जाकर पाकिसिपेट जरू से कीजिए और अपने फ्रेंड्स फैमली को भी बताइए चली आगे बात कते हूं वहीं जो कि इस सिरिल में बिंदिया का किरदार निभा रही है उनका रियल नेम विवाना सिंग है और इनका जनम 25 दिजमबर 1986 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 36 साल है वहीं जो कि इस स्रेल में अनुज का किरदार निभा रही है उनका रियल नेम का जोल चवान है और इनका जनम 30 जुलाई 2001 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 22 साल है वहीं जो कि इस सीरियल में सूप का किरदार निभा रहे हैं उनका रियल नेम सहजादा धामी है और इनका जनम 8 दिसंबर 1996 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 26 साल है वहीं जो कि इस सीरियल में सगुन का किरदार निभा रहे हैं उनका रियल नेम कृष्णा मुखरजी है सिंग है और इंका जनम 1989 में हुआ था तो अभी इनकी उमर 48 साल है तो गाइज आपका इनके बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा अगर वीडियो अच्छे लगी तो एक लाइक तो जरूर ठोकना साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकन फ प्रेस कर दीजिएगा तो चली फिर मिलते हैं किसी और एक धमाके दार और फटाके दार वीडियो में तब तक के लिए जाएं वंदे मातरम